हेलो एवरीवन, मैं पूजा और दोस्तों स्वागत करती हूँ आपका अपने इस चैनल पर। दोस्तों कई बार सवाल आ रहे थे कि कलर कोई नेचुरल बताइए, तो मैं कैसे बताऊँ क्योंकि मैं ट्राई नहीं करती हूँ, आई I mean mean, मैं कलर नहीं लगाती हूँ। तो दोस्तों मैंने ट्राई किया है एक नेचुरल कलर बेस, बहुत सारी वीडियो देखकर ये सोचा था कि चलिए अब इसको फाइनली ट्राई किया जाए। दो चीज़ों का ही इस्तेमाल हुआ है, उससे ज़्यादा मैंने नहीं किया क्योंकि सिंपल से सिंपल उसको रखने की कोशिश की है ताकि उसे लगाने में, वैसे भी आपको पता ही है कि जब हम मेहंदी वगैरह लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा बड़ा काम हो जाता है। दूसरी बात, वो मैंने अपने बालों पर ट्राई नहीं किया है क्योंकि बाल लंबे हैं तो आप समझ सकते हैं रिज़ल्ट नहीं मिलता तो भी प्रॉब्लम होती। दूसरा, थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता। तीसरा, इतने ज़्यादा बाल जो हैं वो वाइट नहीं है कि एक्चुअल कलर क्या आया है वो पता लग सके। तो दोस्तों उसे मैंने कम्प्लीटली सफ़ेद बालों पर ट्राई करने की कोशिश की ताकि रिज़ल्ट एक्चुअल क्या आए बहुत आराम से पता लग सके। तो चलिए दोस्तों, क्या इस्तेमाल किया, कैसे इस्तेमाल किया आपको बताती हूँ और फिर खुद ही डिसाइड कर लीजिएगा मुझसे क्या भूल हुई, या आप उस चीज़ में एक्सपर्ट हैं तो कमेंट सेक्शन में आप मेरी हेल्प भी कर सकते हैं बता कर कि मुझे क्या करना चाहिए था। वैसे मैंने 10 से 15 वीडियो देखी हैं इस टॉपिक पर, उसके बाद ही इस चीज़ को ट्राई किया है, तो उस हिसाब से मैं कॉन्फिडेंट थी कि हाँ रिज़ल्ट अच्छा आएगा। तो चलिए दोस्तों रिज़ल्ट भी देखेंगे और क्या कैसे लगाया है वो भी बताती हूँ।
तो दोस्तों इसके लिए मैंने ये नुपुर मेहंदी ली है, नुपुर नॉर्मल मेहंदी जो आती है वही, और इस इनकी सुना है मेहंदी अच्छी होती है इसीलिए, बाकी मुझे कुछ ज़्यादा इनके बारे में नहीं पता है। लेकिन ये देखिए नुपुर गोदरेज की मेहंदी है तो अपने आप में लगा कि अच्छी होगी। और पैकेट भी ज़्यादा पुराना नहीं है, लास्ट वीडियो एक शेयर किया था तभी ख़रीदा था। और इसमें गर्म पानी मैंने डाला है, यानी नॉर्मल, ज़्यादा गर्म भी नहीं, गुनगुना, हल्का गुनगुना पानी डालकर इसे मिक्स किया है। जो बर्तन आप देख रहे हैं ये है लोहे का बर्तन, तो लोहे के बर्तन में मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया। कुछ भी नहीं डाला है, आंवला पाउडर वगैरह या फिर चाय पत्ती का पानी, क्योंकि मेहंदी का कलर उससे मानती हूँ अच्छा आता है, बालों के लिए अच्छी होती है वो मेहंदी जब हम तैयार करते हैं। लेकिन यहाँ पर हम एक बार कलर देखना चाहते हैं इसलिए सिंपल रखा है। इसके बाद दोस्तों ये सुबह का समय है और वो मैंने शाम को भिगोया था और ये सुबह के नौ बजे का, साढ़े नौ बजे का टाइम था यहाँ पर। और अब मैंने इसमें मिलाया है इंडिगो पाउडर, दो चम्मच, ढाई चम्मच हमने उसमें लिया था मेहंदी का, ढाई तीन चम्मच के आसपास था, और इसमें दो चम्मच तक मैं ले रही हूँ इंडिगो पाउडर का। छोटे बालों पर इस्तेमाल करना है इसीलिए ज़्यादा नहीं बनाया क्योंकि फिर पता नहीं लग रहा था कि बचेगा या क्या कुछ रहेगा, तो इस हिसाब से मैंने बनाया है कि छोटे बालों में आराम से लग जाए, ना ज़्यादा बचे ना कम पड़े। तो दो चम्मच टोटल अगर मैं देखूँ तो पाँच साढ़े पाँच चम्मच तक टोटल पाउडर हमारा जो इसमें हमने यूज़ किया है। और नॉर्मल चम्मच है, चम्मच आप देख सकते हैं बिल्कुल जो हम घर में यूज़ करते हैं वही है।
इसमें भी दोस्तों मैंने हल्का गुनगुना पानी डाला है, ऐसा नहीं है कि तेज़ गर्म था, ऐसा कुछ नहीं लिया। और जो जो वीडियो मैंने देखे थे उनके हिसाब से थोड़ी देर इसको रखना था, यानी कि इंडिगो पाउडर मिक्स करने के बाद थोड़ी देर रखना है और उसके बाद अप्लाई कर लेना है। तो आधा घंटा, सवा घंटा मैंने इसको रखा और फिर अप्लाई किया है। ये देख लीजिए बाल जो हैं कुछ इस तरीके के हैं। अभी नया हेयर कट लिया था तो नीचे के बाल प्रॉपर वाइट नज़र आ रहे हैं। साइड से इनके बाल वाइट ज़्यादा हैं, सेंटर से फिर भी ब्लैक हैं और आप देख सकते हैं क्लियरली। तो इन बालों पर जो रंग है वो हमें प्रॉपर नज़र आएगा। और ये हम लगाते हैं कलर। तो दोस्तों कलर जो मैंने लगाया है बिल्कुल आराम से लगाया है और बहुत अच्छे से रिपीट किया है ताकि कवरिंग अच्छी हो, ऐसा ना हो कि बाल जो हैं वो कहीं से रह जाएं। और बड़ी मुश्किल से इनको मनाया था मैंने ये कलर लगाने के लिए। बाल छोटे हैं दोस्तों, मेंटेन करना इजी रहता है, वॉश करना इजी रहता है, इसीलिए भी बड़े बालों में झंझट थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। ये देखिए दोस्तों कलर लगकर तैयार है, पूरा मैंने कवर किया है। इसका थोड़ा सा एक पैच मैंने अपने हाथ पर भी लिया, जिसके कारण उसका जो कलर है वो मुझे ब्लैक नज़र आया और थोड़ा सा इसमें कलर देखिए बच भी गया है। तो पाँच से छः चम्मच में ये अच्छा खासा एक मतलब लगा लीजिए मैन के बालों में आराम से लग सकता है। तो दोस्तों फाइनल रिज़ल्ट देख लीजिए, जो सोचा था कुछ वैसा ही रिज़ल्ट देखने को मिला है। यानी कि इन्होंने पहले ही बोल दिया था कि तू मुझे संतरिया <laughs> बनाकर छोड़ेगी और वही हुआ कि जो रंग है वो इस तरीके का आया। अब इसके ऊपर तो कलर भी नहीं जाएगा तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा, तो कलर ये आया है।
यहाँ पर दोस्तों वैसे अपनी तरफ से कोई गलती नहीं की, जैसे 10-15 वीडियो देखकर मैंने ट्राई किया था, प्रोसेस वही रखी, चीज़ें कम रखी ताकि सिंपल रिजल्ट मिल सके, यानी कि सिंपल चीज़ों से जो रिजल्ट मिले वो ज़्यादा बेहतर होते हैं कुछ और ना ट्राई करते हुए। दूसरा फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे थे तो कुछ और नहीं ऐड किया क्योंकि पता नहीं लगता है कौन सी चीज़ जो है वो एलर्जी कर जाए, इसीलिए कम यानी दो ही चीज़ों का इस्तेमाल हुआ। और वैसे तो इसकी एक प्रोसेस और बताई गई थी कि पहले मेहंदी लगा लें, बालों को सुखा लें, दूसरी एप्लीकेशन सिंपल आप इंडिगो पाउडर की कर लें। तो इस चीज़ को किसने फॉलो किया है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं फिर से ट्राई करूँगी। लेकिन अब जो नेक्स्ट टाइम ट्राई करूँगी वो अपने बालों पर ही मुझे ट्राई करना होगा, क्योंकि इन्होंने मना कर दिया कि अब मैं नहीं ट्राई करने वाला हूँ, ये तेरा जो भी है झंझट। तो दोस्तों वो थोड़ा सा हो गया था कि पहले ही उन, उन्हें लग रहा था कि ये मेहंदी वाला तू ऑरेंज कर देगी मेरे को, लेकिन हो भी वही गया, जिसके कारण अब मेरा ये हो गया कि अब मुझ पर कुछ ट्राई मत करना। तो दोस्तों उस हिसाब से मेरा जो experience है वो अच्छा नहीं रहा। मतलब जो सोचा था, जो बहुत सारा कुछ देख कर ये विजुअलाइज़ कर लिया था कि रिज़ल्ट वाओ आने वाला है, नेचुरल कलर है, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बहुत सिंपल है, दो चीज़ें ही हमने ऐड की हैं। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मुझे बहुत लग रहा था कि रिज़ल्ट अच्छा आने वाला है, और जो कि अच्छा नहीं आया नो डाउट, क्योंकि ब्लैक कलर ही चाहिए था, वो मेहंदी का कलर आया। मेहंदी का कलर आ ही जाता, हम सबको पता है मेहंदी का कलर अपना एक होता है नेचुरल और ज़्यादा तेज़ भी होता है। अगर मैं कम टाइम तक रखती तो मुझे लगता कि शायद इसीलिए इंडिगो पाउडर का कलर नहीं आया, इसीलिए मैंने थोड़ा लंबा टाइम दिया, बहुत अच्छे से उसको रखा बालों पर ताकि कलर एक्चुअल जो कलर है वो निकल कर आए, और कलर जो है वो ऑरेंज निकल कर आया। ये किस किस के साथ हुआ है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। दूसरा मैंने गलती कहाँ की वो भी बताइएगा। तीसरा क्या करना चाहिए था वो भी ज़रूर बताइएगा, ताकि अगली बार जब मैं ट्राई करूं तो वो मैं अपने बालों पर करूं और रिज़ल्ट एकदम अच्छे आए। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करती हूं इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ हेल्प तो ज़रूर मिली होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, खूबसूरत आप अपने आप लगेंगे। Bye bye.